नमस्कार दोस्तों, एबी क्लासेस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है Basic Mechanical Engineering और आज हम लोग Basic Mechanical Engineering के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे। हो सकता है इन टॉपिक्स पर आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए। बस आपको एक बार वीडियो पूरा देखना है, तो जो भी मैं यहाँ पर समझाता हूं उसको ध्यान से सुनना है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो अब आप लोग ध्यान से सुनेंगे। पहले चैप्टर की हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें जो हमारा क्वेश्चन पेपर है उसका पैटर्न कैसा रहता है उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो जो हमारे क्वेश्चन पेपर में टोटल जो क्वेश्चन है वह कितने पूछे जाते हैं? आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आठ में क्या होता है, जो हमारा एक जो क्वेश्चन रहता है वह कैसा रहता है? ऑब्जेक्टिव टाइप का रहता है। कैसा ऑब्जेक्टिव रहता है, जिसको हमें अटेम्प्ट करना कैसा रहता है? कंपलसरी रहता है, कम कंपलसरी रहता है। बचे हुए जो क्वेश्चंस होते हैं तो कितने बचे, मतलब एक माइनस कर तो सेवन क्वेश्चन बचे। सेवन में से हमें कितने फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ते हैं। कितने फाइव क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करने पड़ते हैं। मतलब पांच क्वेश्चन हमें थ्योरी वाले अटेम्प्ट करना है और एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव वाला अटेम्प्ट, अटेम्प्ट करना है। तो इस तरह टोटल हमें सिक्स क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। तो पहली बात तो आप ये समझ गए हैं कि हमें कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन होता है वह दस नंबर का होता है। कितने नंबर का? दस नंबर का होता है। और बचे हुए पांच क्वेश्चन होते हैं वह कितने नंबर के होते हैं? साठ नंबर के। इस तरह जो टोटल हमारा क्वेश्चन पेपर होता है उसमें मैक्सिमम मार्क्स कितने होते हैं? सत्तर नंबर का होता है। सत्तर नंबर में हमें पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए? बाईस नंबर चाहिए। पास होने के लिए कितने चाहिए? बाईस नंबर चाहिए। तो ये तो नॉर्मली पेपर पैटर्न की बात हो गई। इसमें भी जो हमारे क्वेश्चन रहते हैं थ्योरी क्वेश्चन खासकर, इसमें ए बी सी करके भी ऑप्शन दिए रहते हैं। मतलब एक क्वेश्चन में हमें ए बी ऐसे पार्ट्स रहते हैं, इसमें तीन नंबर का भी हो सकता है, चार नंबर का भी हो सकता है और छह नंबर का भी क्वेश्चन हो सकता है। तो वो क्वेश्चन जो भी बनाएगा पेपर, वो किस क्वेश्चन को कितने नंबर में रख रहा है, उसमें क्या पूछ रहा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। फिर हमारी बात आती है तो कम से कम हमें कितनी यूनिट तैयार करना चाहिए पास होने के लिए। तो कम से कम हमें तीन यूनिट तैयार करना है अच्छे नंबर लाने के लिए कि हमें एकदम सिक्योर हो जाए कि हम पास हो ही जाएंगे यदि तीन यूनिट कर लेते हैं। तो स्टार्टिंग की तीन यूनिट है उसको आप बहुत अच्छे से तैयार कर लें, जिससे आपके जो फेल होने के चांस है वो जीरो हो जाए। फेल होने के चांस कैसे हो जाए? जीरो हो जाए, मतलब फेल आपको कोई भी नहीं कर सकता है यदि आप तीन यूनिट अच्छे से तैयार कर लेते हैं। तो आप समझ गए होंगे, यदि चार यूनिट कर लेते, कितनी चार यूनिट तैयार कर लेते हैं, तो ये सत्तर नंबर का पेपर बड़े आसानी से आपका फंस जाएगा।
और पांच यूनिट करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसके लिए कोई भी आपको मना नहीं करेगा। तो पहला जो चैप्टर है वह thermodynamics से रिलेटेड है। किससे? thermodynamics से रिलेटेड है। और इस पेपर, इस यूनिट में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा कि न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जाएगा। याद रखें, सिलेबस के अनुसार पिछले एग्जामों में मैंने देखा है बिल्कुल सिलेबस के अनुसार पेपर पूछे गए हैं। जो नया सिलेबस, याद रखें एआईसीटी के अनुसार जो नया सिलेबस आया है, जो खासकर मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, इसमें जो भी यूनिवर्सिटी है diploma लेवल की, उन सब में नया सिलेबस अप्लाई हो चुका है और सभी का सेम सिलेबस है, ये भी हमें याद रखना है। तो इसमें न्यूमेरिकल नहीं लिखा है तो हो सकता है न्यूमेरिकल क्वेश्चन पहले यूनिट से नहीं पूछा जाएगा। यदि अब इस यूनिट से हम करें इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात, सबसे पहले हमें आंखें एकदम बंद करके जो हमारी thermodynamics की प्रॉपर्टीज है, ये लिखा thermodynamics की जो प्रॉपर्टीज यहाँ पर हमने हाईलाइट कर दिया, इसको एकदम आप रट लेंगे बिना सोचे समझे। सबसे पहले हमें thermodynamics की प्रॉपर्टीज रट लेना है। फिर दूसरा जो क्वेश्चन है वह है जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics, इसको भी हमें रट लेना है। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आता है, है ना। टॉपिक बाई टॉपिक में इसलिए बता रहा हूँ कि क्वेश्चन बहुत सारे बन जाते हैं, आप खुद में घबरा जाओगे, ऐसे कहोगे इतने सारे क्वेश्चन कैसे याद करेंगे। और टॉपिक से आप तैयारी करेंगे तो उस टॉपिक से अगर मतलब क्वेश्चन बना के भी पूछा जाता तो भी आप लिखकर आ जाएंगे। इसलिए यहाँ पर टॉपिक बाई टॉपिक में इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, ना कि क्वेश्चन से बता रहा हूँ। तो याद रखें, सबसे पहले हमें thermodynamics की प्रॉपर्टी याद कर लेना है, जो very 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 IMP है। जीरो लॉ भी कैसा है, वेरी वेरी आईएमपी है, इसको भी हमें याद कर लेना है। फिर हमें first law and second law को भी बिल्कुल रट लेना है, ये भी हमारे कैसे हैं, वेरी वेरी आईएमपी टॉपिक में से आते हैं। फर्स्ट लॉ हमें याद करना है और सेकंड लॉ बिल्कुल याद कर लेना। कितने लॉ हो गए हमारे, जीरोथ लॉ, फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ के स्टेटमेंट याद करना, ठीक है। इनका कोई डेरिवेशन हमें तैयार नहीं करना, सिर्फ स्टेटमेंट याद करना। स्टेटमेंट में भी याद रखें, फर्स्ट लॉ का स्टेटमेंट होगा, जीरोथ लॉ का स्टेटमेंट होगा, लेकिन जो सेकंड लॉ है इसके अंदर आपको दो स्टेटमेंट मिलेंगे। एक मिलेगा आपको केल्विन का स्टेटमेंट, कौन सा, केल्विन का स्टेटमेंट, और जो हमारा क्लॉसियस का स्टेटमेंट। इन दोनों स्टेटमेंट को हमें सेकंड लॉ के अंदर याद कर लेना है। ये भी हमारा आईएमपी में बिल्कुल आईएमपी हम कह सकते हैं, वेरी वेरी आईएमपी भी कह सकते हैं, कैसा, वेरी वेरी आईएमपी भी हम कह सकते हैं। तो हमने अभी क्या देखा, सबसे पहले हमें प्रॉपर्टी याद करना है, जीरोथ लॉ याद करना है, फर्स्ट एंड सेकंड लॉ याद करना है, इनकी जो भी स्टेटमेंट है, फर्स्ट लॉ का जो स्टेटमेंट है उसको याद करना है, सेकंड लॉ के भी हमें केल्विन और क्लॉसियस स्टेटमेंट बहुत अच्छे से रट लेना है। अब इसके बाद आती है हमारी रेफ्रिजरेटर, इसमें अलग से भाग एक दिया गया। तो हम जो यहाँ पर दिख रहा है हीट पंप और रेफ्रिजरेटर, इन दोनों की जो भी इनको डिफाइन किया गया विथ इसकी जो साइकिल होती है उसके साथ जो डायग्राम कह सकते हैं हम, उसके साथ हमें याद कर लेना। फिर इसके हमें सीओपी भी डिफाइन करना आना चाहिए, तो सीओपी भी हमें याद करना है। तो जहां जहां पर मैंने अंडरलाइन कर दिया वो आप बिल्कुल नोट कर लें कहीं अलग से कॉपी में, जो भी एक पेज हो बेसिक मैकेनिकल जहां पर भी आप स्टडी करते हो वहां पर पीछे इन टॉपिक को आप एकदम लिख कर रख लें। इसके बाद जो एक क्वेश्चन बनता है वो होता है हमारा कार्नोट साइकिल है, इसका हमें कौन सा टीएस और पीवी डायग्राम सीख लेना। जो कार्नोट साइकिल यहाँ पर आपको दिख रही है, वेरी वेरी आईएमपी टॉपिक में से आती है, इसका हमें क्या याद कर लेना, टीएस और पीवी डायग्राम बिल्कुल रट लेना। टीएस और पीवी डायग्राम रट लेना है और इंट्रोपी की डेफिनेशन रट लेना है, इंट्रोपी की डेफिनेशन हमें रट लेना है। तो यहाँ पर जो टॉपिक मैंने हाईलाइट किए ये आपको कम से कम पहले यूनिट से आपको अच्छे से तैयार करना है, क्योंकि हम जानते हैं एक यूनिट से चौदह नंबर तक के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कितने? चौदह नंबर तक के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और चौदह नंबर में क्या होगा, दो नंबर का ऑब्जेक्टिव होगा, बारह नंबर की थ्योरी होगी, इस तरह डिवाइड होगा। तो एक यूनिट की इंपॉर्टेंस क्या है आप समझ सकते हैं। जब यदि पासिंग मार्क्स बाईस हो और चौदह नंबर का एक यूनिट से पूछा जाना हो या हमें संभावना हो पूछा जा सकता है, तो समझते हैं बाईस नंबर पासिंग कितना आसान हो जाता है। तो इसमें अब इसके जो, जो मैंने हाईलाइट कर दी वो तो आप समझ गए होंगे। सबसे पहले properties, zeroth law, first and second law के स्टेटमेंट, हीट पंप और रेफ्रिजरेटर, फिर हमारा सीओपी हो गई और जो हमारा कार्नोट साइकिल की पीवी और टीएस डायग्राम हो गया, एंट्रोपी की डेफिनेशन हो गई। पिछले एग्जामों में देखें तो हमने पिछले एग्जाम में भी बताया था, लेकिन जो नॉर्मली जो प्रोसेस है साइकिल इस तरह की छोटी छोटी डेफिनेशन पूछ ली गई थी। तो नॉर्मली हमें जो हमारी साइकिल और भी जो पिछले एग्जाम में पूछा गया था प्रोसेस है, साइकिल है, इनके ऊपर डेफिनेशन पूछी गई थी। तो आप जो भी डेफिनेशन है उनको थोड़ा थोड़ा पढ़ लें। जहां पर मैंने very very I am very very I M P लिखा हुआ है वो तो आपको बिल्कुल रट के ही जाना है। तो पहले चैप्टर से न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, जो भी मैंने हाईलाइट कर दिए इनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इनको अच्छे से पढ़ लें। इंट्रोडक्शन जरूर पढ़ें, कभी भी किसी भी चैप्टर की शुरुआत करें तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताया, इंपॉर्टेंट टॉपिक बताया, अच्छी बात है, लेकिन इंट्रोडक्शन उसका पढ़ना ना भूलें, है ना। वैसे ही नॉलेज के लिए सही हो सकता क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, लेकिन नॉलेज के लिए जरूर पढ़ें। तो हमें thermodynamics क्या होती है और उस कितने टाइप्स के सिस्टम होते हैं, थर्मोडायनामि-, thermodynamics जो सिस्टम होते हैं जो इंट्रोडक्शन में आते हैं, ये इंट्रोडक्शन आप पहला वीडियो पढ़ेंगे तो वहां पर आपको मिल जाएंगे। जो भी मैंने टॉपिक हाईलाइट किए ये भी आपको हमारी यूट्यूब चैनल एबी क्लासेस में मिल जाएंगे और, और जो हमारी एप्लीकेशन है वहां पर भी विथ नोट्स मिल जाएंगे आपको। तो आपको मटेरियल की टेंशन नहीं लेना, मटेरियल सारा मिलेगा, लेकिन आपको पढ़ना जरूर पड़ेगा। अब यहाँ से सेकेंड यूनिट स्टार्ट होती है। सेकेंड यूनिट में न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जाएगा, पिछली बार भी पूछा गया था। अब न्यूमेरिकल क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा, जो सिलेबस में लिखा हुआ है वहीं से पूछा जाएगा। सबसे पहले जो, जो चैप्टर है इसका नाम है heat transfer and thermal power plant, दो भागों में डिवाइड किया गया। यदि हम हीट ट्रांसफर की बात करें तो सबसे पहले वेरी वेरी जो आईएमपी क्वेश्चन आता है आईएमपी, वो मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर से आता है। क्या आता है? Modes of heat transfer. Modes of heat transfer आप जानते होंगे, कन्वेक्शन, रेडिएशन, इस तरह के जो मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर है, इन सभी को हमें याद कर लेना है। यहाँ पर ऑलरेडी लिख भी रखे कंडक्शन, कन्वेक्शन, है ना, और रेडिएशन। कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन तीनों को हमें बहुत अच्छे से रट लेना है, समझ लेना उनकी डेफिनेशन को विथ एग्जाम्पल। तो पहला तो आप वेरी वेरी आईएमपी टॉपिक समझ गए होंगे। फिर हम बात करें तो ये तो मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर हो गए। फिर इसका जो कोएफिशिएंट होता है उसको, उसका भी जो फॉर्मूला है और कोएफिशिएंट को कैसे डिफाइन किया जाता है वो भी हमें तैयार कर लेना है। अब, अब इसके बाद आती है न्यूमेरिकल की बात। तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन हमें यहाँ से पूछा जाएगा। अब न्यूमेरिकल क्वेश्चन के लिए आपको परेशान नहीं होना, कम से कम जितने मैंने यूट्यूब चैनल पर या एबी क्लासेस, जो हमारी एबी क्लासेस एप्लीकेशन है उसमें अपलोड कर दिए, कम से कम उतने तो आप रट लें। न्यूमेरिकल क्वेश्चन जितने मैंने अपलोड किए उनको आप अच्छे से समझ लें और उनको कैसे सॉल्व किया जाता है, कैसे फॉर्मूले का यूज किया जाता है वो आप अच्छे से समझ लें। क्योंकि उन्हीं न्यूमेरिकल को तोड़ मरोड़ के बोलते हैं ना कि कभी किसी वैल्यू को दे दिया जाएगा, किसी, किसी के बारे में पूछ लिया जाएगा, लेकिन फॉर्मूले वही यूज होना है जो मैं सॉल्व करवा चुका हूँ न्यूमेरिकल क्वेश्चन। तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो मैंने सॉल्व करवाए उनको आप अच्छे से एक बार देख लें, नोट कर लें और पढ़ लें। जो हमारा एबी क्लासेस यूट्यूब चैनल है उसमें Basic Mechanical Engineering और ब्रैकेट में डिप्लोमा लिखा होगा, उसके अंदर आपको प्लेलिस्ट जो दी गई है उस प्लेलिस्ट पर क्लिक करें तो सारा जो भी आपको स्टडी करना है मटेरियल वो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा थर्मल पावर प्लांट सेकंड भाग है, इसमें हम देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या, फायर ट्यूब और वाटर ट्यूब बॉयलर आ जाता है। सबसे वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन आया था और टॉपिक भी कम है तो हमें लगता है ये तो आपको एकदम रट लेना है। फायर ट्यूब और वाटर ट्यूब बॉयलर को एकदम से रट लेना है। और पिछली बार जो हमने देखा था कॉकरॉन बॉयलर्स पूछा गया था, तो मुझे ये बेबकॉक्स एंड विलकॉक्स बॉयलर या दो ही तो बॉयलर है सबसे इंपॉर्टेंट, दोनों तो कम से कम आप पढ़ ही सकते हैं, दोनों को ही पढ़ लें। वेरी वेरी आईएमपी में से आ जाता है, वेरी वेरी आईएमपी, क्योंकि इस पर पूछा गया था, हो सकता है इस बार इस पर पूछा जाए या हो सकता है रिपीट कर दे, ये तो पेपर बनाने वाले के ऊपर डिपेंड करता है। तो दोनों बॉयलर, जो दोनों बॉयलर हैं उनका कंस्ट्रक्शन, खासकर डायग्राम, उसकी वर्किंग अच्छे से आप पढ़ लें तो हो सकता है इससे भी क्वेश्चन पूछा है। रैंकिन साइकिल को हम देखें तो रैंकिन साइकिल को यहाँ पर डिफाइन नहीं करना, उसकी साइकिल बनाना सीखना है और एक्सप्लेन करना सीख लेना। हो सकता है क्वेश्चन पूछा जाए, लेकिन बॉयलर पे क्वेश्चन पूछने के चांस ज्यादा है और यदि एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछा जाता तो फिर रैंकिन साइकिल से भी पूछा जा सकता है। जैसा मैं बता चुका हूँ आठ क्वेश्चन पूछे जाना है तो कुछ क्वेश्चन एक्स्ट्रा भी होंगे, तो सभी चैप्टर से कुछ ना कुछ क्वेश्चन एक्स्ट्रा पूछे जाते हैं, तो एक्स्ट्रा यदि पूछा जाता है तो रैंकिन साइकिल से भी पूछा जा सकता है। लेकिन बॉयलर के आपके जो यहाँ पर दिए गए टॉपिक उनको रटना बिल्कुल आपको भूलना नहीं है। तो याद रखें यहाँ पर हमें क्या करना है, मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर को अच्छे से पढ़ लेना और जो इसमें कोएफिशिएंट है उसको अच्छे से समझ लेना है और इसके न्यूमेरिकल हमें तैयार कर लेना है और बॉयलर के बारे में अच्छे से पढ़ लेना है।
नेक्स्ट चैप्टर है हमारा स्टीम टरबाइन एंड जो हमारा आईसी इंजन है, और रेफ्रिजरेशन के बारे में नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये गलत लिख दिया है, वो पिछले चैप्टर में ही हम बता चुके हैं। अब स्टीम टरबाइन में इसमें दो ही टरबाइन दिए, इम्पल्स टरबाइन और रिएक्शन टरबाइन। अब किसी एक पर तो क्वेश्चन पूछा जाएगा, याद रखें ना। अब किसी एक को तो मैं इंपॉर्टेंट नहीं कह सकता हूँ क्योंकि दो ही टॉपिक दिए हैं, दोनों ही आईएमपी हैं, और दोनों को आप अच्छे से पढ़ लें, दोनों की जो भी कंस्ट्रक्शन वर्किंग है उसको पढ़ लें, और दोनों में डिफरेंस जो डिफरेंसेस हैं वह ना भूलें, वह जरूर याद कर लें। जो डिफरेंसेस हैं दोनों के अंदर इम्पल्स टरबाइन और रिएक्शन टरबाइन, वो जरूर याद कर लें। तो दो ही टॉपिक है, यहाँ पर परेशान नहीं होना है। ऐसे ही हमारे जो कंडेंसर, इसमें ही दो ही टॉपिक हैं, जेट और सरफेस कंडेंसर। ये कूलिंग टावर आप स्किप भी कर सकते हैं, चलेगा, लेकिन जो जेट और सरफेस कंडेंसर है इन दोनों को आप अच्छे से पढ़ लें। मतलब टॉपिक ही उतने लिमिटेड है, अब उसमें इंपॉर्टेंट बताने की कोई गुंजाइश ही नहीं बचती। तो हमें जेट और सरफेस कंडेंसर की जो कंस्ट्रक्शन और वर्किंग है इन इसको भी अच्छे से समझ लेना है। डायग्राम बनाना एग्जाम में नहीं भूलना है, विथ डायग्राम उसको एक्सप्लेन करना सीखें, याद रखें। टॉपिक में क्वेश्चन कैसा भी पूछा जाता है, नॉर्मली हमें अगर सरफेस कंडेंसर के बारे में पूछा गया है तो सरफेस कंडेंसर का डायग्राम बनाएं, फिर उसके बारे में कुछ लिख कर आए। तो यहाँ पर दो ही दो टॉपिक हैं, दो टॉपिक यहाँ पर टर्बाइन के बारे में थे और दो ही टॉपिक यहाँ पर कंडेंसर के बारे में। तो ये तो हमें कम से कम इतना तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा, इसमें इंपॉर्टेंट बताने की कोई भी जगह नहीं बची है। लेकिन हम अगर और भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बताने की कोशिश करें तो यहाँ पर इम्पल्स टर्बाइन ज़्यादा आईएमपी है और यहाँ पर जो सरफेस कंडेंसर भी ज़्यादा आईएमपी है, लेकिन आपको दोनों दोनों तैयार कर लेना। अब हम बात करते हैं सेकंड भाग की। तो यहाँ पर देखो क्या दिया, ऑटो साइकिल दिया, डीजल साइकिल दिया, डुअल साइकिल दिया। डुअल साइकिल का नहीं कह सकते, लेकिन डीजल साइकिल ऑटो साइकिल पर क्वेश्चन पूछने के ज्यादा चांस है। हमें इसकी क्या करना है, जो यहाँ पर देखो लिखा पीवी डायग्राम और टीएस डायग्राम, इस पर हमें विशेष ध्यान देना है। पीवी और टीएस डायग्राम आपको बनाना नहीं भूलना है। पीवी टीएस डायग्राम बना के ही एक्सप्लेन करना है। और क्वेश्चन में भी डायरेक्ट आजकल पूछा जाता है कि कोई भी साइकिल देंगे, डुअल साइकिल देंगे या डीजल साइकिल देंगे या ऑटो साइकिल देंगे, इसका पीवी और टीएस डायग्राम समझाइए। अगर ज्यादा नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें उसके जो भी टर्म है पीवी और टीएस डायग्राम के, उनको आपको एक्सप्लेन करना है, जो भी प्रोसेस है। और यदि तीन नंबर का या दो नंबर का पूछा जाता है तो सिर्फ डायग्राम बना के आपको छोड़ देना है। तो पहली तो बात आप समझ गए होंगे कि हमें जो भी इनके पीवी और टीएस डायग्राम को अच्छे से समझना है, वो बनाना सीखना है। फिर यहाँ टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक, जो यहाँ पर लिखा टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक, जो यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं आईसी इंजन के और एसआई इंजन। सबसे पहले हमें अंतर जिसे बोलते हैं डिफरेंस, टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक इंजन में हमें डिफरेंस सीखना है। ऐसे ही हमें यहाँ पर जो आईसी इंजन लिखा और सॉरी जो हमारा एसआई इंजन और सीआई इंजन लिखा, मतलब पेट्रोल और डीजल इंजन की बात की जा रही है, उसमें भी हमें अंतर समझना है, डिफरेंसेस याद करना है। तो ये डिफरेंसेस याद करना ना भूलें।
तो इस यूनिट की हमें कैसे तैयारी करना बहुत अच्छे से आप समझ गए होंगे। सबसे पहले पीवी और टीएस डायग्राम बनाना सीखना है। दूसरा हमें टू स्ट्रोक फोर स्ट्रोक में क्या अंतर होता है ये समझाना है, और फिर हमारा पेट्रोल और डीजल में क्या अंतर होता है वो भी हमें समझाना है। एसआई और सीआई इंजन, जिसे बोलते हैं एसआई मतलब पेट्रोल इंजन और सीआई मतलब डीजल इंजन। तो उम्मीद है इस यूनिट में हमें कैसी तैयारी करना है ये भी आप समझ गए होंगे। बहुत ही सिंपल यूनिट है, बड़े आसानी से आपकी तैयारी हो जाएगी। इस यूनिट के भी सभी टॉपिक आपको एबी क्लास एप्लीकेशन में भी मिल जाएंगे। एबी क्लास एप्लीकेशन के एक फायदे भी हैं, वहां पर वीडियो लेक्चर के साथ साथ आपको Pdf Notes भी मिलेंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में। इसके अलावा वहाँ ऐड वगैरह कुछ नहीं आते, लेकिन यूट्यूब चैनल पे हमारे ये सभी टॉपिक मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट बनी हुई है Basic Mechanical Engineering और ब्रैकेट में diploma लिखा हुआ, उसमें भी मिलेंगे, लेकिन उसमें ऐड आते हैं, उसमें नोट्स नहीं रहते हैं। सिर्फ आपको डायरेक्ट जो भी मैं समझा रहा हूँ वहाँ पर समझना पड़ेगा और बकाया जो भी आपके पास पढ़ने का मटेरियल हो वहाँ से पढ़ सकते हैं। नोट्स हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में रहते हैं, उससे पढ़ना आसान हो जाता है, याद रखें। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे थर्ड यूनिट की कैसे तैयारी करनी है। थर्ड यूनिट तक यदि आप अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो आप यहाँ तक आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता, पास होने की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अब अच्छे नंबरों के लिए चलना है तो चलते फोर्थ यूनिट देखते हैं। तो फोर्थ यूनिट मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, इसमें भी हम लोग कुछ बात करेंगे कि कैसे तैयारी करना है। यदि आप हमसे नए जुड़ रहे हो, वीडियो अभी तक देख रहे हैं, तो हमारा एबी क्लासेस यूट्यूब चैनल है, उसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन पर क्लिक कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचने लगेंगे। उससे होगा क्या, जो भी आपके एग्जाम आने वाले हैं उसमें जो भी वीडियो मैं अपलोड करता रहता हूं उसका नोटिफिकेशन पहुंचेगा, तो आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी। अब यहाँ पर कर रहा है सब मटेरियल, यहाँ पर दो टॉपिक दिए, एक तो मटेरियल्स दिए और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस दिए। अब मटेरियल में हम यहाँ पर देखें तो दो ही टॉपिक शामिल किए गए, दो ही टॉपिक है, एक तो क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल यहाँ पर दिख रहा होगा, दूसरी है प्रॉपर्टीज। तो हम यहाँ पर देखें प्रॉपर्टीज हमारा ज्यादा वेटेज वाला रखता है, वेरी वेरी आईएमपी टॉपिक में से आता क्या हमारी प्रॉपर्टीज। लेकिन पिछली बार जो क्वेश्चन क्लासिफिकेशन पर पूछा गया था तो हमने कहा दो ही टॉपिक हैं, अब दो टॉपिक में हम स्किप नहीं कर सकते। तो क्लासिफिकेशन में सिर्फ आप उनका क्लासिफिकेशन समझें, किस तरह उनका क्लासिफिकेशन किया जाता है, तो ये भी हम आईएमपी कर देता हूं और ये भी वेरी वेरी आईएमपी हो जाएगा प्रॉपर्टी। तो मटेरियल की प्रॉपर्टी जो डिफरेंट टाइप्स की होती हैं, चाहे वो डक्टिलिटी हो, चाहे वो मेलिबिलिटी हो, चाहे वो ब्रिटलनेस हो, या हमारी इलास्टिसिटी हो, प्लास्टिसिटी हो, टफनेस हो, क्रीप हो, इस टाइप की जो प्रॉपर्टीज है इनको एक बार अच्छे से पढ़ लें। क्योंकि होता क्या है एग्जाम में कई बार डायरेक्ट प्रॉपर्टीज डिफाइन करने के लिए आती हैं, क्योंकि वो ये तो नहीं बोलेगा, अगर हो सकता है ये बोल दे अच्छी बात है कि प्रॉपर्टी समझाइए या उनके नाम लिखिए, या वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दे कि मेलिबिलिटी को समझाइए या डक्टिलिटी को समझाइए या ब्रिटलनेस को समझाइए, प्लास्टिसिटी के ऊपर लिखिए, या फिर हमारी, अ, मतलब प्लास, अ, जो हमारी टफनेस है, क्रीप है, ऐसे बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं जिनके ऊपर किसी एक के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर डायरेक्ट प्रॉपर्टीज पर पूछा जा सकता है। तो उनको ऐसे पढ़ें कि यदि जो क्वेश्चन अंदर से आता है डिफरेंट टाइप्स की प्रॉपर्टीज को किसी को एक्सप्लेन करने के लिए स्पेशल पूछा जाता है तो आप उसको एक्सप्लेन कर सकें। तो आप समझ गए होंगे।
अब यहाँ पर आता है मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो मेटल कास्टिंग के अलावा जो यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो बनता है hot working and cold working से। किससे? हॉट एंड कोल्ड वर्किंग जो यहाँ पर लिखा, ये यहाँ पर इससे बनता है वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन। तो ये आप जरूर hot working and cold working में क्या डिफरेंसेस होते हैं, क्या अंतर है, इसको बहुत अच्छे से आप पढ़ लें। इसके अलावा यहाँ पर सभी टॉपिक इंपॉर्टेंट है आने वाले, जैसे एक्सट्रूजन भी वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, इस पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ये भी हमारा वेरी वेरी आईएमपी टॉपिक है और रोलिंग भी वेरी वेरी आईएमपी टॉपिक है। इन पर क्वेश्चन बिना वैसे ही पूछ लिए जाते हैं, शॉर्ट नोट में कहीं ना कहीं क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अब हमें देखना है गैस वेल्डिंग, और अब जी यहाँ पर जो गैस वेल्डिंग है या आर्क वेल्डिंग है या सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग, इन तीनों में से एक वेल्डिंग पर क्वेश्चन पूछा जाएगा। हम यहाँ पर कंफर्म नहीं कर सकते हैं कि तीनों में से किस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेकिन वेल्डिंग पर क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, याद रखें ना, वेल्डिंग पर क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। तो वेल्डिंग गैस वेल्डिंग हो या आर्क वेल्डिंग हो या सोल्डरिंग या ब्रेजिंग हो, तीनों ही टॉपिक को हमें अच्छे से पढ़ना है विथ डायग्राम। यहाँ पर इसका डायग्राम पढ़े ना पढ़े, इसका डिफरेंस, इसमें दोनों में क्या अंतर होता है ये आप देख लें, डिफरेंस इस दोनों में। लेकिन यहाँ पर आर्क वेल्डिंग और गैस वेल्डिंग को हमें विथ डायग्राम एक्सप्लेन करना सीखना पड़ेगा। गैस वेल्डिंग और आर्क वेल्डिंग में किसी एक पर तो पूछा ही जाना क्वेश्चन, इन दोनों में से किसी एक पर क्वेश्चन पूछा जाना है, याद रखें। पिछली बार गैस वेल्डिंग पे पूछा गया था तो हो सकता है इस बार आर्क वेल्डिंग पे पूछा जाए, तो इसको आप बहुत अच्छे से समझ लें। वेल्डिंग क्या होती है तो सबको पता ही होगा, इंट्रोडक्शन तो पढ़ेंगे ही, लेकिन फिर गैस वेल्डिंग और आर्क वेल्डिंग को हमें अच्छे से तैयार कर लेना विथ डायग्राम है हो, क्योंकि अब मूड के ऊपर डिपेंड करता है पेपर बनाने वाले के ऊपर, हो सकता है इसमें अंतर पूछ ले, तो इसकी आप बहुत अच्छे से तैयारी कर लेना। मेटल कास्टिंग मोल्डिंग पैटर्न है यहाँ पर लिखा हुआ है, पैटर्न वगैरह है, तो पैटर्न भी हमें पता होना चाहिए कि पैटर्न कैसे डिफाइन किया जाता है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे इस चैप्टर की हमें कैसे तैयारी करना है। अब तो ये है हमारी लास्ट यूनिट। तो यहाँ तक अभी आप वीडियो देख रहे हैं तो एक बार लाइक जरूर कर दें वीडियो को, क्योंकि मुझे पता है कहीं ना कहीं इस वीडियो को आपने देखा है तो जो भी आप तैयारी करेंगे एग्जाम की वहां पर कहीं ना कहीं आपको हेल्प जरूर मिलेगी और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। तो अगर फिफ्थ यूनिट में देखें तो सबसे very very important IMP question जो लेथ मशीन ही हो जाता हमारा, वेरी वेरी आईएमपी। कैसा हो जाता है? Very very IMP. Lathe machine को हमें बहुत अच्छी समझना है, इसकी construction working with diagram, construction working with diagram बहुत अच्छी समझना है। और लेथ मशीन की जो ऑपरेशन है ये भी बहुत वेरी वेरी आईएमपी टॉपिक में से आता है, इस पर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आईएमपी टॉपिक में से आता है। हमने यहाँ पर क्या देखा, लेथ मशीन और इसके लेथ मशीन के ऑपरेशन को हमें बहुत अच्छे से समझ लेना है। आगे देखें तो मिलिंग मशीन पर क्वेश्चन पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था, हो सकता है रिपीट हो जाए और हो सकता है नहीं भी रिपीट हो तो दूसरे किसी टॉपिक पर पूछा जाए। अब यहाँ पर देखें तो जो हमारी ड्रिलिंग मशीन है इसको भी आपको अच्छी समझ लेना, एक्सप्लेन करना सीख लेना किसको, ड्रिलिंग मशीन, ये भी हमारा आईएमपी टॉपिक में से आ जाएगा ड्रिलिंग मशीन। और ग्राइंडिंग मशीन पर कम चांस है, फिर भी आप इसको ग्राइंडिंग मशीन को भी समझ लें अच्छे से आईएमपी।
तो यहाँ पर हम देख रहे हैं बहुत सारे टॉपिक लिखे हुए हैं, लेकिन जो मैंने हाईलाइट कर दिए इनको आप बहुत अच्छे से पढ़ लें। अब जो यहाँ पर देखा सेपर मशीन और प्लानर, प्लानर मशीन, इनको पिछले एग्जाम में जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ पेपर में, दोनों में डिफरेंस पूछे गए थे। दोनों में क्या डिफरेंस पूछे गए थे। हो सकता है इस बार ऐसा पूछा जाए कि इनको एक्सप्लेन करिए, तो इसमें एक्सप्लेन देखें तो जो सेपर मशीन है इसके सबसे ज़्यादा चांस है, तो इसको हम ज़्यादा आईएमपी देंगे इसकी प्लानर, जो हमारी प्लानर हमारी मशीन है उसकी तुलना में। तो सेपर मशीन पे स्पेशल क्वेश्चन पूछा जा सकता है कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, लेथ मशीन, लेथ मशीन का ऑपरेशन तैयार करना है। मिलिंग, मिलिंग मशीन में हम देखें तो नॉर्मली मिलिंग मशीन पे पिछली बार जो क्वेश्चन पूछा गया था वह बहुत नॉर्मल पूछा गया था कि मिलिंग मशीन के एडवांटेज समझाइए, तो कम चांस रहते हैं मिलिंग मशीन पूछने के, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया जो हम लेथ मशीन के और लेथ मशीन के ऑपरेशन हमें समझना है अच्छे से, फिर हमें समझना है सेपर मशीन को विथ डायग्राम समझ लेना है, और दोनों में डिफरेंस क्या होता है ये तो समझ, समझना ही है, क्योंकि पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था, हो सकता है रिपीट हो जाए। लेकिन ड्रिलिंग मशीन को समझना नहीं भूलना है, इसका विथ डायग्राम इसको भी हमें समझना है। इसके अलावा जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछे गए, जैसा मैं देख पा रहा हूँ फर्स्ट यूनिट से एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछा गया था, जो थर्मोडायनेमिक सिस्टम है, जो डिफरेंट टाइप्स की सिस्टम है, उनको हमें अच्छे से पढ़ लेना है। जैसे मैं पेपर में देखा open system, close system, isolated system, ये सिस्टम होते हैं, इनको विथ डायग्राम हमें याद करना है। पहले चैप्टर की मैं बात कर रहा हूँ, इसकी फर्स्ट चैप्टर की। और हम यदि और बात करें इसके अलावा जो क्वेश्चन एक और थर्मल पावर प्लांट के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, किसके, thermal power plant. Thermal power plant की एक पूरी कंप्लीट लेआउट डायग्राम है, उससे हमें उसको एक्सप्लेन करना पड़ता है, क्योंकि छह नंबर तक का क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा पिछले एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया था, नॉर्मली बॉयलर का फंक्शन क्या है ये तो सभी बता देंगे, दो नंबर पूछा गया था। लेकिन यहाँ पर हम देखें तो diesel cycle with neat sketch. अब डीजल साइकिल ऑटो साइकिल को एक्सप्लेन करने के लिए पूछा जाता, मान लो पीवी और टीएस डायग्राम नहीं पूछा गया और बोलता है कि ऑटो साइकिल को एक्सप्लेन करिए विथ डायग्राम, तो हमें पीवी डायग्राम बनाना है। क्या पीवी और टीएस डायग्राम बनाकर ही उसको एक्सप्लेन करना, जो मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो पीवी और टीएस डायग्राम बना के उसको एक्सप्लेन कर दें, वही मतलब होगा कि डायग्राम शायद समझाना। तो ये भी आप समझ गए होंगे। जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे पिछले एग्जाम में वो भी मैंने बता दिए हैं, और कैसे तैयार करने ये भी मैंने बता दिया। यहाँ से आप यदि इस तरह से तैयारी करते हैं जो भी मैंने यहाँ पर बताया है, तो मुझे उम्मीद है आपके अच्छे नंबर जरूर आएंगे। Thank you friends.